उत्तराखंड की तहसील ऋषिकेश के रायवाला क्षेत्र में सैकड़ों घरों के ऊपर से गुजर रही 33 केवी हाईटेंशन लाइन यहां के ग्रामीणों के लिए जानलेवा साबित होती जा रही है। शनिवार को इसी हाईटेंशन लाइन की चपेट में आने से 16 वर्षीय अजय बुरी तरह से झुलस गया। स्थानीय ग्रामीणों ने बताया कि बालक हाईटेंशन लाइन में फंसी पतंग को उतार रहा था कि तभी वह करंट की चपेट में आ गया। ग्रामीणों ने घायल युवक को उपचार के लिए राजकीय अस्पताल पहुंचाया, जहां उसका उपचार किया जा रहा है। ग्रामीणों ने बताया कि पूर्व में भी इस तरह की घटनाएं हो चुकी हैं और इसी हाईटेंशन लाइन की चपेट में आने से कई लोग अपनी जान भी गंवा चुके हैं। ग्रामीणों का कहना है कि इस जानलेवा हाईटेंशन लाइन को गांव के बीच हटाने के लिए वह कई बार क्षेत्र के नेताओं व मंत्रियों और विभागीय अधिकारियों से मिल चुके हैं, लेकिन उनकी समस्या का आज तक कोई समाधान नहीं हो पाया है। ऋषिकेश उत्तराखंड से संवाददाता मुकेश कुमार की रिपोर्ट।
ऐसा हुआ, मेरी बेटी खाना खा रही थी यहाँ पे और सामने छत पे बच्चा, जवान बच्चा 12th का पढ़ाई करता है। बोलते हैं सब मोहल्ले वाले के बहुत अच्छा बच्चा है, ज़्यादा कहीं आता जाता नहीं है। तो वहाँ पे पतंग अड़ी हुई थी तार में, अचानक उसने डंडी उठाई और पतंग को निकालने लगा और एकदम झटका खा के नीचे गिर गया। उसकी माँ उसके हाथ पाँव मलने लगी और वहाँ पे कोई नहीं था, दोनों माँ बेटा थे। तब हमने देखा कि वो बच्चा तो बेहोश पड़ा है और हल्ला मचाया। तब बच्चे को एम्बुलेंस बुला के उसको हॉस्पिटल भिजवाया। ऐसे यहाँ पे सैकड़ों घरों के ऊपर ये तार जा रही है और कुछ के घरों के बीच में को भी जा रही है, जो बहुत हानिकारक है। और बहुत से इसमें हादसे हो चुके हैं, बहुत से ज़्यादा हादसे हो चुके हैं इसमें और कईयों की जान चली गई इसमें और कई घायल हुए बेचारे बहुत बुरी तरह से। और इसका कुछ होने वाला नहीं, शासन प्रशासन हमारे यहाँ नहीं सुनता है बिल्कुल भी। कई बार हमने कोशिश भी करी, एप्लीकेशनें भी दी हैं, पर कोई इसकी कार्रवाई नहीं करता है। बोलेगी हटेगी हटेगी, इतने घरों के ऊपर से हट गई है। और आए दिन इसमें कोई ना कोई घटना घटती रहती है। छोटे बच्चे हैं, अचानक पतंग उड़ती है, खींच लेती हैं। कईयों की डोर ऐसी होती है बच्चे हाथ के हाथ में रह जाते हैं एकदम। इतने हादसे हो चुके इस लाइन से।
हाईटेंशन वायर से तार से जल गया था लाइन से, क्या स्थिति है उसकी?
जी, हमारे पास जो ऐसे जैसे हमने मरीज को देखा है उसके हिसाब से इसके केवल हाथ में और पैर में करंट का वो आया हुआ है, असर आया हुआ है। आगे फर्दर उसके लिए मैंने इनको एम्स के लिए रेफ़र करा हुआ है। वैसे कंडीशन नॉर्मल कंडीशन बिल्कुल ठीक है, कोई दिक्कत की वैसे बात नहीं है।
जला हुआ ज़्यादा जला हुआ है?
नहीं, जला हुआ ज़्यादा नहीं है, बस केवल हाथ और पैरों में। ये तो अच्छा हुआ लकली ये बच गया, या तो इसने छोड़ दिया होगा या कुछ हुआ होगा, तो काफ़ी कम वो आया है। लेकिन फिर भी यह है कि आगे कॉन्ट्रैक्चर वॉन्ट्रैक्चर ना हो, पोस्ट इलेक्ट्रिक बर्न कॉन्ट्रैक्चर होता है, उसके लिए हमने इनको आगे भेजा हुआ है।
JBD Banquets लाए हैं Incredible Marriage Palace Rajgharana and the finest banquet hall Jyoti Garden. World class catering, centrally air conditioned, lush green lawns, state of the art lighting.
A perfect venue for wedding, launching and parties. Rajgharana and Jyoti Garden at JBD Banquets Enterprise.
ऐसे ही लेटेस्ट खबरें पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड Subscribe करें। धन्यवाद।